सरकारी हस्पताल में हुई जमकर गुंडागर्दी अग्यात लोगों ने तेजधार हत्यारों से किया हमला हस्पताल परीसर में मचा है हरकम डोक्टरों में मरीजों ने भाग कर बचाई अपनी अपनी जान पूरी वारदात सीसी टीवी में हुई रिकोर्ड वारदात से सहमे डोक्टर वे हस्पताल के करमचारी बुरी तर है पहले भी कई बार हो चुकी है खुन खराबे की ऐसी ही घटनाए हस्पताल स्टाफ खोफ के माहूल में इलाज करने को भी है मजबूर S.M.O. ने पुलिस को दी शिकायद हस्पताल में सुरक्षा दिलाए जाने की मांग C.H.C. घरोंडा में कारे रत डोक्टर वे स्टाफ खोफ के साए में इलाज करने को मजबूर है हस्पताल में कई बार खुन खराबे की वारदा थो चुकी है ऐसे में यहां की सुरक्षार राम भरो से है रविवार की धोपैर हस्पताल में एक बार फिर बदमाशों ने जम कर बवाल काटा और खुले आम तेज़दार हतियार लहराए गए कालरम गाओं के रविदास चौंक पर कुछ यूवकों के बीच हुई कहा सुनी से दो पक्षों के बीच विवाद भड़ा गया मारपीट में दोनों पक्षों के करीब आठ लोग घायल हो गए और इलास के लिए सरकारी हस्पताल में पहुँचे CSC में मौजूद महिला डोक्टर वे स्टाफ नर्स घायलों की जाच कर रहे थे कि अचानब कुछ अग्यात लोगों ने तेज़दार हतियारों से हमला बोल दिया सारा सारा CCTV में कहते हैं और वो हम पोलिस को धेने के लिए तेग्यार हैं सारी सारी CCTV फूटेज पोलिस को लिए दे हैं पुलिस में हमने कल भी इंफर्मेशन बेज़ी थी और आज हम दोबारा से कम्टेट भेज रहे हम से पुलिस के बार पास भी और अपने सिविल सर्दर के पास भी तो जिस तरह की बार दा तो यह है उस्टाफ है उनके बीच कैसा माहवल है खोग कम हो लोगा जो डर तो होता ही है इसमें और वो तो दोनों फीमेल थी तो ड्यूटी पर न जो डॉक्टर भी लेज़ डॉक्टर थी और एक स्टाफ रस ती ड्यूटी पर वस एक लास पूर था क्लास वो और किसी काम से कहीं गया हुआ था तो बाकी चौकी दार और को यह होता है निवे बाकी सेक्टरिटी कहीं जाब हमारे पास कोई यहां पर होता है इस तरह कारोई आज आर टीवी न्यूज के लिए गरोंडा से सुरेंदर पांचाल की रिप